करम है बड़ा या भाग्य एक समय की बात है एक गाउं में एक बड़ा दुखी आदमी रहता था उसके पास धन की कमी थी और उसका परिवार गरीबी की चपेट में आया हुआ था वह अपने अच्छे दिनों की यादों में खोया रहता था और अपने भाग्य को दोसी मानता एक दिन वह एक बूड़े ब्रहमण के पास गया और अपनी समस्याओं का विवरण किया ब्रहमण ने उसे बताया कि उसे भाग्य को दोसी ठहराने की वज़ाए करम पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और बताया कि करमों का प्रभाव भाग्य के प्रति अधिक होता है और अपने करमों के माध्यम से मनुष से अपना भागय बदल सकता है ब्रहमण ने उसे अपने साथ अपने देश में यात्रा करने का आहवान किया यात्रा के दौरान उसे एक ज्यानवान संत मिले संत ने उसे अपने पास बुलाया और उसे उसकी कठनाईयों का समाधान बताया संत ने कहा भाई तुम भगवान की किरपा से जीवन में सुखी हो सकते हो भगवान तुम्हारे कर्मों के आधार पर तुम्हें फल देते हैं अगर तुम अच्छे करम करोगे तो भगवान तुम्हें सुख देंगे, उनके मन मैं एक नई आसा जागी, उसने ध्यान दिया और उसे संथ के नेत्रों में चमक दिखाई दी, उसके बाद उसने ब्रहामण और संथ को धन्यवाद किया और अपना आभार व्यत्त किया, उसने अपने कर्मों की प्रसंसा की और उन्हें अपने दुखों से निजात पाने के लिए धन्यवाद दिया धीरे-धीरे उसका जीवन बदलने लगा वैस अत्य और नयाय के मार्ग पर चलने लगा और अपने करमों में लग गया उसने अपने परिवार को संभालना शुरू किया और धन की कमी को दूर करने के लिए मेहनत की दिन रात मेहनत करने के बाद उसके परिवार के इस्तिती सुधरने लगी धीरे धीरे धन का आगमन होने लगा और उसके जीवन में खुसियां आने लगी वह अपने भागे को स्वैम ही बदलने की शक्ती पा चुका था एक दिन वह फिर संत के पास गया और उसे देखकर धन्यवाद दिया वह बताने लगा कि अपने करम के माध्यम से अपना भागे बदल दिया है संत ने उसे आशिरवाद दिया और कहा बेटा यह तुम्हारे अच्छे करमों का फल है तुमने सच मैं अपने भागे को बदल दिया है इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि भागे और करम दोनों में तालमेल होना चाहिए हाला कि भागे एक महतपूर्ण अंस है लेकिन हमें अपने करमों पर भी दियान देना चाहिए अगर हम सची महनत करें इमानदारी से काम करें और सब का भला करने का प्रियास करें तो हम पर भगवान किरपा करते हैं और हम अपने भागे को भी बदल सकते हैं धन्यवाद